यूहन्ना सत्रह अध्याय वचन तीन, आज हम उसकी मर्जी जानते हुए आगे बढ़ेंगे ताकि उसकी मर्जी हमारे कामों का निवारण बने। और आज हम यूहन्ना रचित सुसमाचार सत्रह अध्याय खोलिए और वचन तीन पर ध्यान दीजिए। और वहां ऐसा लिखा गया है, अनंत जीवन यह है कि वे तुझे अद्वैत सच्चे परमेश्वर को और yeshu masih को जिसे तूने भेजा है जाने। बोलो जाने। हमारे साथ सब लोग बोलिए, अनंत जीवन यह है कि तुझ एकमात्र सच्चे परमेश्वर को और yeshu masih को जिसे पिता ने भेजा है जाने। आपको उसे जानने की जरूरत है। पिता कौन है, पुत्र कौन है, पवित्र आत्मा कौन है, जानने की जरूरत है। आज परमेश्वर की इच्छा यही है कि आप yeshu masih को जानो। उसकी इच्छा यही है पिता को और उसके अद्वैत पुत्र को जिसे पिता ने भेजा धरती के ऊपर, उसे जाने। और यही कारण है कि आप नहीं जानते, आप गलती करते हैं। यही कारण है कि आपका आत्मिक जो गति है वो कहीं ना कहीं शैतान खरीद लेता है। आपका आत्मिक वैल्यूएशन शैतान ले लेता है। आपका आत्मिक वैल्यू आप नहीं समझते, इसलिए शैतान आपको खरीद लेता है और कहता है, ए बाबा तू इधर आ, मैं तुझे पांच रुपए में खरीद लेता हूं। और आप पांच रुपए में शैतान के हाथ बिक जाते हो, क्योंकि आपको वैल्यू नहीं मालूम आत्मिकता का क्या है। आत्मिकता का वैल्यू, वैल्यू उसका मूल्य, जिस दिन आपको आत्मिकता का मूल्य पता चलेगा, आप अपने आंखों के सामने अध मरे मरे लोगों को जिंदा होते हुए देखोगे। मैं कह रहा हूं कि एकदम से खत्म हुए लोगों के अंदर श्वास डालने वाला परमेश्वर आपके साथ हो लेगा यीशु के नाम में। आपको उसकी वैल्यू समझ में आनी चाहिए। आप किस, आपको अगर उसकी कीमत नहीं समझ में आई, आप बेकार हो। शैतान आपको खरीद लेता है, वो आपकी जिंदगी को ले लेता है, क्योंकि आपको ये नहीं मालूम। शैतान को पता चल जाता है ना कि आपको वैल्यूएशन नहीं मालूम है, परमेश्वर के वचन की कीमत नहीं पता, इसलिए वो आपको खरीद लेता है। वो आपकी देह को खरीद लेता है व्यभिचार के वास्ते, एक पत्नी है, दूसरा पत्नी रख लेता है, क्योंकि उसको मालूम ही नहीं है कि मैं कहां हूं, मैं कौन हूं, मेरा क्वालिटी क्या है, मेरी काबिलियत क्या है। अगर आज आप yeshu masih के सामने इधर बैठे, आप किसी व्यक्ति के सामने बैठे क्या? बोल के बताइए सब जन, आप किसी मनुष्य के सामने बैठे? आप उस व्यक्ति के सामने बैठे हैं जो स्वर्ग उसका सिंहासन है, पृथ्वी उसकी पांव तले की चौकी है। आप उसके सामने बैठे हैं जिसे जिसे एक 12 साल की लहू बहने वाली स्त्री विश्वास से छूती है और विश्वास के प्रतिफल में जीना शुरू कर देती है। आप उसके सामने बैठे हो जो चार दिन के मरे हुए लाजर को जिंदा कर देता है। आप उसके सामने बैठे हो जिसके एक डांट से समुंदर दो भाग हो जाता है, सूखी भूमि बन जाती है। आप उसके सामने बैठे हो, उसकी बात को सुनने के लिए बैठे हो जो सड़े और गले हुए मुर्दों को जिंदा करने वाला परमेश्वर है। आमीन बोलिए। आप साधारण नहीं हो। यदि आप अपने आप को अवैल्यू नहीं समझा तो आप बेकार हो जाओगे। शैतान आपको खरीद लेगा, पाप के हाथ दे देगा, आपको पाप की परिस्थिति का बोझ लाद देगा आपके ऊपर, और आप शर्मिंदगी से घुट घुट के मर जाएंगे। आज परमेश्वर कह रहा है, उस अद्वैत परमेश्वर, उसके पुत्र yeshu masih को जानने की जरूरत है। भाई भाई और बहन, जानो उसे। अगर आपने उसे नहीं जाना, आपने उसे नहीं पहचाना, आपकी दुर्गति तय है। वो चाहे मैं हूं या आप। आपको संसार से निकालने वाला परमेश्वर कहता है, दाऊद कहता है भजन तीस वचन एक में, मैं तुझ पर शत्रुओं को प्रबल नहीं होने दूंगा, मैं तुझ तेरे परिवार की संपत्ति के ऊपर शैतान को प्रबल नहीं होने दूंगा। ऐसा वाचा का वचन आपको खुदावंद देता है। क्या आपने उसे ग्रहण किया क्या? आज आप जब चर्च से जब बाहर जाते हो, और तो चर्च गया तो जी बस चलो जी हो गया काम खत्म। आपकी वैल्यू, आप कितने महत्वपूर्ण हो, आपने जो चीजें अपने हृदय में डाली, आपने जो अपने विवेक में रखी हैं, वो कह रहा है कि मैं जीवित हूं और मैं आत्मा, गुदा, प्राण को भी चंगा करने वाला परमेश्वर हूं। वो आपकी आत्मा को चंगा करता है, आपकी सोल को, प्राण को चंगा करने वाला प्रभु है। आमीन कहिए आप। पड़ोसी को बोलो, उसे जानिए आप, जानना ही है। वो सामर्थी है, वो अद्भुत है। आमीन, haleluya, haleluya. आप जब तक जब तक आप मसीह को नहीं जानते, आपका प्रश्न का हल नहीं मिलेगा। आप जीवन भर प्रश्न करते रहोगे, आपको उत्तर नहीं मिलेगा तब तक जब तक आप पवित्र शास्त्र को नहीं जानते।
यूहन्ना आठ का बत्तीस सीधा सीधा कहता है, सत्य को जान और सत्य तुम्हें आजाद करेगा। हमें आजादी चाहिए, मन की आजादी चाहिए, हमारे शरीर की आजादी चाहिए। कोई भी होता है आपके शरीर को मिसयूज करता है, व्यभिचार में लेके चला जाता है, आप उसमें तमाम कूड़े करकट को डेली भरते हो, आपको ये नहीं पता आप कितने महत्वपूर्ण हो। बाइबल कहती है कि एक दरोगा जब उद्धार पाता है, उसके पूरा परिवार उद्धार पा गया, क्योंकि उसने परमेश्वर के महा आश्चर्य कर्मों को देख लिया। आमीन बोलिए आप। बाइबल कहती है कि जेल हिल गया, सलाखें टूट गईं, ताले टूट गए, जंजीरें टूट गईं। दरोगा दौड़ते हुए आया, बोला पतरस उद्धार पाने के लिए मैं क्या करूं? वहां कुछ सुसमाचार नहीं बताया, वहां कोई सुसमाचार नहीं था। yeshu masih ने उस दरवाजे को हिला दिया, पूरी जेल को हिला दिया। मालूम है कि नहीं? कितने लोगों को पता है? और दरोगा कहता है मुझे उद्धार पाना है, बता पतरस मुझे क्या करना चाहिए प्रभु के दासों। उसने कहा विश्वास कर, जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसका उद्धार होगा। बाइबल कहती है कि दरोगा उसी रात विश्वास किया, बपतिस्मा लिया और उद्धार में जीने के लिए तैयार हो गया। yeshu masih के नाम में आमीन बोले। याद रखना इस बात को आप, जब तक आप सच्चाई को नहीं जानोगे शैतान आपको मारता रहेगा। एक मैदान है, दो लड़ने वाले हैं, एक विश्वासी है, एक शैतान है। अब उसमें से एक बंदा जीतेगा, या तो शैतान जीते या तो आप जीतो। अब अगर आप रेडी नहीं हुए, अगर आप वचन को नहीं जाना और गंभीरता से नहीं लिया कि मैं आसान नहीं हूं शैतान, मैं साधारण नहीं हूं शैतान, मैं परमेश्वर के पुत्र के द्वारा, उसके लहू के द्वारा खरीदा गया बेटा हूं। जब आप घोषणा करते हैं मैं खरीदा गया हूं, मुझे किसी ने खरीद लिया है, इस हड्डी और मांस को, मेरी आत्मा को ले लिया है, उसका नाम जीसस क्राइस्ट है। जा पहले उससे परमिशन ले तब मेरे पास आना। हम आपको किसने ले लिया है ये वैल्यू आपको मालूम? जब आप ये बोलते हो कि मैं, मुझे किसी ने खरीद लिया है, yeshu masih ने आपको अपना पवित्र लहू बहा के खरीद लिया है, शैतान डर जाता है। वो डर जाता है, वो सोचता होगा कि ये शब्द ना बोलते तो ठीक रहता। शैतान सोचता है कि ये वाक्य अगर ना बोला होता तो मैं इस बेटी को सर को ऐंठ देता, या इसके हाथ को मैं ऐंठ देता, या सोते समय इसके गले को मैं दबा देता।
लेकिन इसने एक शब्द कह दिया, वचन को जाने। उसने कह दिया कि मुझे किसी ने खरीदा है। और आपको yeshu masih ने, हमें yeshu masih ने अपना लहू बहा के क्या किया है? अब हमारे माथे पर शैतान की मोहर नहीं है, अब हमारे माथे पर पवित्र आत्मा की मोहर है। आमीन बोलो। और जब पवित्र आत्मा आपके माथे पर अपनी मोहर दे देता है, बाइबल कहती है शैतान छूना तो दूर, वो आपके सामने भी खड़ा नहीं रह सकता। haleluya, ऊंचा haleluya बोलकर शैतान को डरा। आप सामान्य दशा में जीने वाले नहीं हो, आप सामान्य नहीं हो, सामान्य नहीं हो आप। याद रखना, एक गवाही में पढ़ रहा था और उस इलाके में ऐसा महामारी आया, एक सब तो खत्म हुआ, एक परिवार की तीन बहनें थी, तीनों मर गईं। गाड़ने के लिए नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, पच्चीस, चौबीस और पच्चीस लाश से गाड़ने के लिए उस परिवार का जन दौड़ता हुआ प्रभु के दास के पास, और जाना बहुत दूर था उन्हें, काफी दूर था, नंबर लगा हुआ था चौबीस, पच्चीसवां, तेईसवां, चौबीसवां, पच्चीसवां दफना देना है। परमेश्वर के दास के पास सूचना पहुंचा चल करके क्या आप प्रेयर कर सकते हैं क्या, क्योंकि वहां महामारी लोगों को मार रही है, क्या आप चल के दुआ कर सकते हैं क्या? हाँ, चल के दुआ करेंगे, चल के देखते हुए ये प्रार्थना करेंगे। प्रभु के दास को लिवा के वो आती है और उस जगह पे जब आती है वो मंजर देख करके लोग हिल गए। और जब वो घुटना टेक करके प्रार्थना करना शुरू करता है, हे मेरे पिता, तेईस, चौबीस और पच्चीस अंदर नहीं जाना चाहिए करके मैं दुआ करता हूं, ये तीनों बेटियां तेरी हैं और तुझ पर विश्वास करती हैं, मैं प्रार्थना करता हूं परम पिता इन्हें जिंदा होने के लिए। प्रभु गवाह ठहराना चाहता था पूरे इलाके के लिए। याद रखना है, नंबर आते आते सच्ची गवाही को स्वीकार करो, तीनों बहनें जिंदा हो गई यीशु के नाम में। वो जिंदा हो गई, वो दफनाई नहीं गई, वो जी उठी हैं, यीशु ने जिंदा कर दिया। ऊंचा आमीन बोल सकते हैं क्या आप? तीनों जिंदा हो गई। आज वही जीवित खुदा आपकी वैल्यू बढ़ाना चाहता है। जब तक आपकी वैल्यू नहीं बढ़ेगी शैतान आपको मारता रहेगा। याद रखना, या तो वो हारे या तो तुम हारो, बाजी दो लोग की है। प्रभु कहता है अनंत जीवन यह है कि तुझे एकमात्र सच्चे परमेश्वर को और yeshu masih को जिसे तूने भेजा है जाने।
और जब तक आप जानोगे नहीं, आप शैतान के द्वारा प्रताड़ित किए जाते हैं। अच्छे खासे परिवार को तोड़ देता है, आनंद को छीन लेता है, दुर्घटनाओं को जबरन घर में लेके आता है, रोना और बिलाप की परिस्थितियों का निर्माण करता है, आपके दुखों को बढ़ा देता है, आपके पीड़ाओं को बढ़ा देता है। न सो पाते, न जाग पाते, न चल पाते, न कुछ काम कर पाते। ऐसा डिप्रेशन, ऐसी तमाम दुर्बलताओं को वो भेजता है। लेकिन याद रखें, जिस समय से आप सच्चे खुदावंद को जानना शुरू करें, जिस समय से आप परम पिता को जानना शुरू करें, yeshu masih को अपनी जिंदगी में उसे एक स्थान देना शुरू करें, मैं सच कहता हूं, ये वेदी से बात कर रहा हूं, आपका जीवन सामान्य नहीं होगा। कितना भी उलझा हुआ जीवन क्यों ना हो, प्रभु उससे ताजा फ्रेश करेगा yeshu masih के नाम में। कितना भी टूटा हुआ फैमिली क्यों ना हो, प्रभु उसे निर्माण करेगा अपने स्वरूप और अपनी समानता में यीशु के नाम में। याद रखना है, आप अपना वैल्यू समझ लो। वैल्यू आपकी बहुत बड़ी कीमत होने वाली है, क्योंकि आपके अंदर जिसे कोई खरीद नहीं सकता वो आपके अंदर रहने वाला है।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।